हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं साइंस टू का आठवां chapter cell biology and biotechnology. So full chapter हम लोग सेल पे ही पढ़ेंगे दोस्तों और Biotechnology पे। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने सेवेंथ चैप्टर को पढ़ा, इंट्रोडक्शन टू माइक्रोबायोलॉजी। उसमें दो चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी, एक किस तरीके से माइक्रोब्स से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स बना सकते हैं और दूसरा किस तरीके से हम लोग माइक्रोब्स का यूज़ पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए कर सकते हैं। तो ऐसे ही रिलेटेड बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़े। अगर आपने मिस कर दिया है तो आप फटाफट जाएं और साइंस टू में प्लेलिस्ट खोलें तो उसमें आपको वो चैप्टर मिल जाएगा। फुल चैप्टर एक्सप्लेन किया गया है मात्र एक घंटे में, आप लोग देख लें। आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं eighth chapter cell biology and biotechnology. तो cell biology, सबसे पहले हम लोग सेल के बारे में सीख लेते हैं। अगर हम लोग सेल ही नहीं मालूम रहेगा तो भाई बायोलॉजी को, सेल की बायोलॉजी हम लोग कैसे समझ पाएंगे, वरना पूरा चैप्टर खत्म हुआ और आपको सेल का मतलब मालूम ही नहीं। So we need to know that what is cell. Cell का मतलब होता है cell is a basic functional unit in our body. इसमें एक वर्ड आया बेसिक और एक फंक्शनल यूनिट, मतलब कि सेल जो होता है वो बेसिक मतलब स्मॉलेस्ट, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है और फंक्शनल होता है मतलब इसका कुछ ना कुछ फंक्शन होता है, ये डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करते रहता है। तो इसमें फिर पूछा है what is tissue. तो हम लोग जानते हैं सेल, फिर ग्रुप ऑफ सेल, फिर ग्रुप ऑफ सेल से बनता है टिश्यू, फिर ग्रुप ऑफ टिश्यू से बनता है ऑर्गन, फिर ऑर्गन सिस्टम, फिर बॉडी बन जाती है। तो इस तरीके से फॉर्म होती है हम लोगों की बॉडी। जिस तरीके से एक लेटर से बनता है वर्ड, वर्ड से बनता है फ्रेज, फ्रेज से बनता है सेंटेंस, सेंटेंस से पैराग्राफ, पैराग्राफ से चैप्टर और बहुत सारे चैप्टर से एक बुक। तो इस तरीके से हम लोग रिलेट कर सकते हैं। तो cell biology में सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं cell biology का मतलब होता है क्या। तो cell biology मतलब स्टडी ऑफ सेल्स, तो cytology जिसे हम लोग बोलते हैं। तो study of the structure, types and organelles of the cell is called as cell biology और cytology. इसका दूसरा नाम cell biology का क्या है, cytology. मतलब जब हम लोग सेल के ऑर्गेनल्स मतलब माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, लाइसोसोम, इन सभी के बारे में स्टडी करते हैं, सेल के ऑर्गेनल्स के या फिर सेल के टाइप्स के, जैसे स्टेम सेल, सिंपल सेल्स, इन सभी सेल्स की स्टडी करते हैं या फिर इनके स्ट्रक्चर्स के बारे में स्टडी करते हैं, तो उस स्टडी को हम लोग बोलते हैं cell biology या फिर cytology. तो बहुत सारे रिवोल्यूशनरी चेंज आए हैं ह्यूमन हेल्थ में cell biology की मदद से। जैसा आप लोग Biotechnology का ये डायग्राम देख रहे हैं, ये मुझे लगता है आपको एट्थ स्टैंडर्ड में दिया गया था। तो एट्थ स्टैंडर्ड में आप लोगों ने Biotechnology के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है। तो वहाँ पे आप लोगों ने जेनेटिक इंजीनियरिंग पढ़ा था, फिर उससे क्या-क्या फ़ायदे हैं वो पढ़ा था, किस तरीके से हम लोग हाइब्रिडाइजेशन ला सकते हैं वो भी आपने पढ़ा था। तो आज ही ये डायग्राम हम लोगों को दिया गया है, तो इसमें फील करना है हम लोगों को। तो सबसे पहले ये पहला है हम लोग का, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है। तो हम लोगों का जो पहला है वो है various process in tissue culture. ये है हम लोग का various processes in the tissue culture. जो हम लोगों का सेकंड है वो है प्राइमरी ट्रीटमेंट। जो हम लोगों का थर्ड है वो है प्राइमरी हार्डनिंग। और फिर सॉरी, जो हम लोगों का थर्ड है हम लोगों का शूटिंग एंड रूटिंग है। थर्ड वाला हम लोगों का ये है शूटिंग एंड रूटिंग है। और जो फोर्थ वाला है हम लोग का वो है प्राइमरी हार्डनिंग। तो इस तरीके से जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहले एक पौधा था, फिर पौधे से पेड़ बना, फिर उसके कॉर्न को निकाल लिया गया और फिर उसके बाद उसकी ट्रीटमेंट हुई, प्रोसेसेस किए गए टिश्यू कल्चर में, और फिर उसके बाद उसको मल्टीप्लाई कर दिया गया और सारे पौधों में। मतलब ये सिंगल था, इसको इस तरीके से यहाँ पे लाने के बाद मल्टीप्लाई कर दिया गया और फिर इसको शूटिंग एंड रूटिंग किया गया, फिर इसको हार्ड बना दिया गया और फिर उसके बाद एक से भले चार। तो Biotechnology में यही होता है दोस्तों, हाइब्रिडाइजेशन होता है जिससे हम लोग नंबर्स को बढ़ा सकते हैं। उसमें से आप लोगों को कुछ वेबसाइट्स दी गई है जिनसे आप लोग नेशनल सेंटर्स पे जा सकते हैं सेल साइंस के। तो सबसे पहला जो नेशनल सेंटर है वो है बेंगलुरु में और पुणे में। तो आप लोगों को यहाँ पे वेबसाइट्स दी गई हैं, अगर आप लोग और पढ़ना चाहते हैं तो जा सकते हैं, बट अभी नहीं, अभी मैं चैप्टर पढ़ा रहा हूँ। चैप्टर पढ़ाने के बाद आप लोग चाहें तो विजिट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं स्टेम सेल से। तो स्टेम सेल होता क्या है दोस्तों? तो स्टेम सेल जो होते हैं वो स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होते हैं, हमारी बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में ही प्रेजेंट रहते हैं। ये सेल्स जो रहते हैं वो all other types of cells को राइज राइज देते हैं जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं। ये सेल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं वाउंड हीलिंग, मतलब जो भी इंजर्ड बॉडी रहती है उसको हील करने में बहुत ही बड़ा रोल प्ले करते हैं। स्टेम सेल के बारे में, प्लांट्स के स्टेम सेल के बारे में हम लोगों ने पिछले साल काफ़ी कुछ पढ़ा है। अब हम लोग स्टेम सेल जो एनिमल्स में रहता है, ह्यूमन बींग्स में रहता है, वो हम लोग पढ़ेंगे। तो कभी-कभी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई ये स्टेम सेल तो मतलब वो प्लांट में जो स्टेम रहता है उसका सेल ना, जी नहीं, ये गलत है। Stem cell is present in every organism, every multi cellular organism. सब में क्या रहता है? Stem cell. तो ये स्टेम सेल रहता क्या है, कब बनता है, हम लोग देखते हैं। तो जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जिसमें मेल और फीमेल गैमेट्स यूनाइट होते हैं तो जाइगोट फॉर्म होता है, और जाइगोट फॉर्म होने के बाद धीरे धीरे ब्लास्टोसिस्ट, ब्रास्ट्रूला, गैस्ट्रूला ये सब बनने लगता है। और अर्लीस्ट स्टेज ऑफ डेवलपमेंट, मतलब कि जब अर्लीस्ट स्टेज रहता है तो उसमें मास ऑफ सेल, मतलब ब्लास्टोसिस्ट इसको हम लोग बोलते हैं, ये साथ में आते हैं। और अर्लीस्ट स्टेज मतलब आफ्टर जाइगोट फॉर्मेशन, तो उसके बाद जो सेल्स रहते हैं, मास ऑफ सेल्स, सभी सेल्स वो सब सेम रहते हैं, अलाइक मतलब एक दूसरे के सिमिलर रहते हैं। इन्हीं सेल्स को हम लोग बोलते हैं स्टेम सेल। और फिर आगे चल के ये डिफरेंट डिफरेंट टिश्यूज़ में कन्वर्ट हो जाते हैं, कुछ बन जाते हैं किडनी, लीवर के टिश्यू कुछ बन जाते हैं, कुछ डिफरेंट चीज़ों के टिश्यू बन जाते हैं। तो उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाते हैं। बट जब अर्लीस्ट स्टेज रहता है ब्लास्टोसिस्ट का तो ये सब सेम रहते हैं, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं स्टेम सेल्स।
तो जैसे जैसे डेवलपमेंट हुई वैसे वैसे हम लोगों ने समझा कि स्टेम सेल हम लोग कहाँ कहाँ पा सकते हैं। तो during further development this cell form any type of cell, different types of tissue and perform different functions in their body. मतलब आगे चल के जब वो और डेवलप होते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन करने लगते हैं। इसे हम लोग बोलते हैं डिफरेंशिएशन ऑफ द सेल। मतलब same cell but different cells, मतलब सेम सेल्स पहले थे, उसके बाद वो डिफरेंट बन गए और डिफरेंट फंक्शनिंग करने लगे। However, once the tissue are formed, the cell in those tissue at the most can form some type, same type of cells only. एक बार अगर टिश्यू बन गया तो उसके बाद जो सेल्स हैं वो अपने सिमिलर ही सेल्स को फॉर्म कर पाएंगे, कोई नया टाइप नहीं बना पाएंगे। और ये हर बॉ-, बॉडी पार्ट में होता ही है। और जो स्टेम सेल होता है वो लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए प्रेजेंट रहता है हमारी बॉडी के कुछ पार्ट्स में। तो अब जान लेते हैं कि स्टेम सेल कहाँ कहाँ पाया जाता है। स्टेम सेल पाया जाता है अम्बिलिकल कॉर्ड में, मतलब कि जब पार्चराइजेशन के समय जो कॉर्ड जुड़ा रहता है, अ, जिससे बच्चे को खाना मिलता है मदर वूम्ब में, तो उस कॉर्ड में प्रेजेंट रहता है स्टेम सेल। और मतलब इसमें क्या होता है, फीटस जो रहता है वो यूटेरस से जॉइन होता है मदर के, तो वहाँ से खाना मिलता है। स्टेम सेल जो रहता है वो ब्लास्टोसिस्ट स्टेज में एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के समय उसमें भी प्रेजेंट रहता है, मतलब ब्लास्टोसिस्ट जो हम लोगों ने अभी देखा। Stem cell are, red bone marrow में भी प्रेजेंट रहता है। एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू जो हम लोगों का रहता है उसमें भी प्रेजेंट रहता है एडल्ट ह्यूमन बींग्स में। और रेड बोन मैरो आपको बता दें, ये हम लोगों की नॉर्मल हड्डी का एग्जांपल लेता हूँ, ये कार्टून वाली हड्डी है जो डॉगीज खाते हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे red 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 रहता है, इसको हम लोग बोलते हैं रेड बोन मैरो। इससे क्या बनता है, आरबीसी, रेड ब्लड कॉर्पस। और यहाँ पे रहते हैं येलो, इसको हम लोग बोलते हैं येलो बोन मैरो। यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको येलो बोन मैरो पता होगा। तो इसी के साथ रेड बोन मैरो से बनते जाता है आरबीसी, रेड ब्लड कॉर्पस। तो it has become possible to dif-, produce different types of tissues and degenerated part of any organ with the help of these stem cells. मतलब कि स्टेम सेल्स की अगर हम लोग मदद लें तो कोई भी पार्ट जो डीजनरेट हो चुका है, मतलब बॉडी में वर्क नहीं कर रहा है, तो स्टेम सेल्स से हम लोग उसकी रिप्लेसमेंट करा सकते हैं या फिर रीजनरेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो आगे पढ़ते हैं। अब स्टेम सेल्स को प्रिजर्व कैसे करते हैं? स्टेम सेल्स के हम लोगों को जो सैंपल्स मिलते हैं उनको हम लोग क-, केयरफुली कलेक्ट करते हैं कॉर्ड ब्लड से। जैसा अम्बिलिकल कॉर्ड को जब काटा जाता है तो वहाँ से कॉर्ड ब्लड में से इसको कलेक्ट किया जाता है। रेड बोन मैरो और एम्ब्रियो जो ब्लास्टोसिस्ट में रहता है, और ये सब वहाँ से निकालने के बाद एक स्मॉल सराइल वायल्स में रखे जाते हैं। और ये वायल्स जो रहते हैं ये लिक्विड नाइट्रोजन में रखे जाते हैं minus one thirty five degree Celsius से माइनस वन नाइन्टी डिग्री सेल्सियस के बीच में।
अब पढ़ते हैं स्टेम सेल रिसर्च। तो स्टेम सेल रिसर्च में लोगों ने किस तरीके से स्टेम सेल्स का यूज़ किया। In biotechnology stem cell research is a revolutionary event after cloning. Cloning के बाद स्टेम सेल रिसर्च एक रेवोल्यूशनरी इवेंट था, क्रांतिकारी event. This technique has the potential of bringing about the fundamental changes in the medical science. मतलब इस टेक्निक के पास एबिलिटी थी कि वो फंडामेंटल चेंजेस मतलब बेसिक चेंजेस ले आ सके मेडिकल साइंस में। तो सोर्स के हिसाब से स्टेम सेल्स जो होते हैं वो एम्ब्रियोनिक सेल्स और एडम, एडल्ट स्टेम सेल दो टाइप्स के होते हैं स्टेम सेल्स। तो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स को हम लोग पढ़ते हैं, division of zygote starts and thereby it is converted into embryo. Cells of embryo undergo repeated, repeated mitotic division. Cell differentiation starts from fourteenth day of conception. तो जाइगोट के जैसे डिवाइड होता है, जैसे उसका स्टार्ट होता है, उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाता है एम्ब्रियो में। और जो एम्ब्रियो होता है उसके जो सेल्स होते हैं वो लगातार माइटोटिक डिवीज़न से डिफ्रेंशिएट होते रहते हैं। माइटोसिस अगर आपको नहीं मालूम है तो आप फटाफट सेकंड चैप्टर पढ़ सकते हैं साइंस टू का, उसमें आपको मिल जाएगा। अब सेल डिफ्रेंशिएशन मतलब सेल्स का डिफरेंट बनना स्टार्ट होता है फोर्टीन्थ डे ऑफ कंसेप्शन से, आ, मतलब एम्ब्रियो फॉर्म होने के फोर्टीन्थ डे बाद। और जो सेल्स होते हैं डिफरेंट ऑर्गन्स के, जैसे बोन सेल, लीवर सेल ये और न्यूरॉन्स, ये फॉर्म होते हैं डिफ्रेंशिएशन से। मतलब बोन अलग बन जाएगी, बोन के सेल्स अलग जाएँगे, लीवर के सेल्स अलग जाएँगे, न्यूरॉन्स के सेल्स अलग जाएँगे, नर्व सेल्स। तो इसी तरीके से ये अलग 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 डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं। एम्ब्रियोनिक सेल्स जो रहते हैं वो डिफ्रेंशिएशन के पहले उनको हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल। डिफ्रेंशिएशन के पहले, हाँ, जब वो कन्वर्ट नहीं हुए थे डिफरेंट डिफरेंट सेल्स में, तो उन्हें हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल। 220 different types of cells are present, मतलब कि 220 से, अ, डिफरेंट सेल्स हमारी बॉडी में प्रेजेंट हैं और ये सभी एक सिंगल टाइप ऑफ सेल से बने हैं जिसे हम लोग बोलते हैं embryonic stem cell. Embryonic stem cell से 220 टाइप के से-, सेल्स बने हुए हैं ह्यूमन बॉडी में। और the दस stem cells are primary type of undifferentiated cell with self multiplying ability and they are parent cells of all types of human cell. Stem cells जो होते हैं उनके पास सेल्फ मल्टीप्लाइंग एबिलिटी होती है, मतलब वो अपना नंबर्स खुद ब खुद इंक्रीज कर सकते हैं, इसीलिए उन्हें कहा जाता है पेरेंट सेल, सबका पेरेंट्स उन्हें कहा जाता है। ये प्रॉपर्टी स्टेम सेल को हम लोग मतलब कि स्टेम सेल की मल्टीप्लाइंग प्रॉपर एबिलिटी को हम लोग बोलते हैं प्लूरीपोटेंसी, प्लूरोपोटेंसी हम लोग बोलते हैं इसे। और it has been found that if these stem cell are collected well before the beginning of differentiation on fourteenth day मतलब कि अगर इसे हम लोग फोर्टीन डे के पहले निकाल लें, पाँचवें और सातवें दिन के बीच में, तो ये बायोकेमिकल्स के रिसर्च करने के बाद हम लोग इसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं डिज़ायर्ड टाइप ऑफ सेल्स। मतलब कि वहाँ से निकाल के हम लोग इस पर रिसर्च करके इसके टिश्यूज़ को डिफरेंट ऑर्गन्स में कन्वर्ट करके हम लोग खिलवाड़ कर सकते हैं, कोई अलग ही जानवर, अलग ही इंसान बना सकते हैं हम लोग इससे। तो खिलवाड़ करना आसान है बट बहुत सारा रिसर्च करना पड़ता है। तो अगर फिफ्थ और सेवेंथ डे के बीच में हम लोग निकाल लें तो हम लोग उसमें बायोकेमिकल्स ऐड करके लेबोरेटरी में रिसर्च करके अलग ही इंसान बना सकते हैं। अब बात करते हैं एडल्ट स्टेम सेल्स की। एडल्ट स्टेम सेल्स जो रहते हैं वो एडल्ट ह्यूमन में भी प्रेजेंट रहते हैं। तो तीन मेन सोर्स हैं स्टेम सेल के एडल्ट पर्सन में, एक है रेड बोन मैरो, एक है एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू और एक है ब्लड। ये तीन जगहों से एडल्ट स्टेज में पाया जा सकता है स्टेम सेल। और उसके अलावा इसको हम लोग ऑब्टेन कर सकते हैं कॉर्ड ब्लड से भी, मतलब जो अम्बिलिकल कॉर्ड को जो हम लोग कट करते हैं तो उसमें से जो ब्लड निकलता है उससे भी हम लोग ऑब्टेन कर सकते हैं बर्थ के जस्ट बाद। अब स्टेम सेल्स तो हम लोगों ने समझ लिया कि भाई एम्ब्रियोनिक स्टेज में जो सेल्स अलाइक रहते हैं, सेम रहते हैं, उन्हें हम लोग बोलते हैं स्टेम सेल। अब ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं हमने वो भी समझ लिया। अब इसके यूजेस समझ लेते हैं कि स्टेम सेल्स के यूजेस क्या होते हैं। तो सबसे पहले ये यूज होता है रीजनरेटिव थेरेपी में। तो मतलब कोई भी बॉडी का पार्ट, कोई भी सेल अगर री डीजनरेट हो गया है तो उसको रीजनरेट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं स्टेम सेल। इसमें पहला आता है सेल थेरेपी। अगर स्टेम सेल्स जो रहते हैं वो डेड सेल्स, मतलब सेल्स जो हैं वो जैसे डायबिटीज़ होती है, मेयो myocardial infarction, Alzheimer disease, Parkinson's disease etcetera, ये सब डिजीज़ेज में जब हमारी बॉडी के जो सेल्स रहते हैं वो काम करना बंद कर देते हैं और उन्हें डेड सेल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो स्टेम सेल्स उनको रिप्लेस कर देते हैं और स्टेम सेल्स वहाँ पे खुद काम करने लगते हैं। पार्किंसंस आप लोग जानते हैं, जिसमें इंसान के शरीर में कपकपाहट आ जाती है, वो कांपने लगते हैं। और मायोकार्डियल इन्फेक्शन मतलब कि जो ब्लड रहता है वो हार्ट तक नहीं पहुँच पाता है, तो वहाँ पे स्टेम सेल्स को यूज़ किया जाता है। स्टेम सेल्स का यूज़ ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में भी यूज होता है, क्योंकि जब भी हम लोग ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन करते हैं तो कुछ ना कुछ सेल्स डेड हो जाते हैं, जिसके कारण अगर सेल्स की फंक्शनिंग दोबारा स्टार्ट करनी है तो वहाँ पर रीजनरेट करना पड़ेगा सेल्स को। तो उसी लिए ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं स्टेम सेल्स का कंडीशन जैसे अनेमिया, थैलेसीमिया, ल्यूकेमिया, इन सभी में। तो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में आप लोग जानते हैं कि जैसे किडनी या फिर लीवर ये सब जब फेल हो जाते हैं तो इन सभी को दोबारा जब हम लोग ट्रांसप्लांट करते हैं तो स्टेम सेल्स की मदद से उनकी फंक्शनिंग दोबारा हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं।
अब पढ़ते हैं ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन, किस तरीके से ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन होता है वो पढ़ते हैं। तो various organs in the human body either become less efficient और completely functionless due to various reason like ageing, accidents, infection, disorder etcetera. मतलब हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स रहते हैं जो लेस एफिशिएंट मतलब ज़्यादा काम नहीं कर पाते और काम ही करना बंद कर देते कुछ कारणों की वजह से, जैसे एजिंग मतलब ज़्यादा एज होना, एक्सीडेंट की वजह से, कोई इन्फेक्शन हो गया, कोई डिसऑर्डर है, तो इन सभी के कारण अगर कोई वर्क करना बंद कर देते हैं तो ऐसे लोगों की लाइफ बहुत ही मुश्किल हो जाती है जीने के लिए और उनकी लाइफ में फर्टिलिटी मतलब कि डेथ भी हो सकती है ऐसे कंडीशन में। तो अगर पर्सन को सही समय पे सही ऑर्गन मिल जाए तो उसकी लाइफ हम लोग बचा सकते हैं। तो ये वो ऑर्गन्स होते हैं जिन्हें डोनेट किया जा सकता है, जैसे bone, neurons, heart, liver, intestine, brain, ये सब डोनेट किया जा सकता है। Availability of donor is an important requirement in organ transplantation. मतलब भाई डोनर तो तुम्हें मिलना चाहिए, तुम ऑर्गन लेके बच तो जाओगे बट डोनर नहीं रहेगा, अगर वो ऑर्गन देगा ही नहीं तो तुम लोगे किससे ऑर्गन्स को? तो उसकी भी अवेलेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में। हर इंसान के पास दो किडनीज होती है, हम लोग जानते हैं, और जो एक्सक्रीशन रहता है वो मात्र एक किडनी से कंप्लीट हो जाता है। तो जो भी इंसान है वो अपनी दूसरी किडनी को डोनेट कर सकता है। उसी तरीके से जो स्किन्स रहती है हमारी बॉडी में वो कुछ पार्ट्स पे वेस्टिजियल होती है, मतलब किसी काम की नहीं होती हैं या फिर ज़्यादा होती हैं, तो उन्हें भी हम लोग डोनेट कर सकते हैं स्किन्स को। जिन लोगों के मुँह मुँह पे मतलब कि किसी एक्सीडेंट के कारण, किसी बॉम्ब ब्लास्ट के कारण मुँह जल जाता है तो वो लोग स्किन ट्रांसप्लांट करा लेते हैं इस सर्जरी से, प्लास्टिक सर्जरी से। और अलग-अलग फैक्टर जैसे blood group, disease, disorder, age etcetera, ये सब डोनर और रेसिपेंट जो लेने वाला है, जो देने वाला है, दोनों की जांच इससे की जाती है कि उनका ब्लड ग्रुप मैच हो रहा है, कोई बीमारी तो नहीं है। पता चला जो अपनी किडनी दे रहा है उसकी किडनी ऑलरेडी ख़राब है, तो भाई वो किडनी दे के क्या करेगा, तो इसीलिए पूरी जांच होती है। और कोई डिसऑर्डर तो नहीं है उसको, मतलब कोई बीमारी तो नहीं है, तो वो बीमारी उसको भी लग सकती है, तो इसीलिए बहुत सारी जांच की जाती है, उसके बाद डोनेट किया जाता है। However other organs can not be donated during life time. अब जैसे भाई आपका लाइफ टाइम मतलब जब तक आप ज़िंदा हो तब तक तो कुछ ऑर्गन्स नहीं डोनेट कर सकते, मतलब जैसे हार्ट, हार्ट को तो आप डोनेट नहीं कर सकते जब तक आप लोग ज़िंदा हो, क्योंकि उसी की वजह से तो ज़िंदा हो। लेकिन जो ऑर्गन्स है जैसे liver, heart, eyes can be donated after death only. जैसे लीवर हो गया, दिल हो गया, आँखें हो गई, ये सब हम लोग डेथ के बाद ही डोनेट कर सकते हैं। बाकी जो ऑर्गन्स हैं उन्हें हम लोग डोनेट कर सकते हैं। और this has lead to the emergence of concepts like posthumous donation of body and organs. मतलब कि जब डेथ के बाद हम लोग बॉडी को डोनेट करना एक ट्रेडिशन सा बनता जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे जो खास करके जो अमीर लोग रहते हैं वो अपनी बॉडी को दूसरों को डोनेट करने के लिए राज़ी हो जाते हैं। वैसा माना जाता है कि अब अभी आगे जितना टाइम आएगा उसमें लोग यही करेंगे, क्योंकि अभी कोई फ़ायदा तो है नहीं, क्योंकि आप डेथ के बाद अगर किसी के भी काम ना हो तो कोई फ़ायदा है नहीं, और इससे अच्छा तो ये है कि आप दूसरे के काम आ जाओ डेथ के बाद भी, और जब तक आप ज़िंदा थे तो काम आते ही थे। तो इसी वजह से कुछ कारणों की वजह से लोग डोनेट करते हैं। बट फिर वहाँ पे वो बात आ जाती है कि भाई ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें डिस्पोज करना चाहिए, जलाना चाहिए या फिर दफनाना चाहिए। तो ये सब ट्रेडिशंस आ जाते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा गया है कि ह्यूमन बॉडी को डेथ के बाद डिस्पोज कर दिया जाता है, या तो आइदर जला दिया जाता है या फिर दफना दिया जाता है। ट्रेडिशनल कस्टम है। लेकिन साइंस के प्रोग्रेस की वजह से लोगों ने रियलाइज़ किया कि जो कुछ ऑर्गन्स रहते हैं वो फंक्शनल रहते हैं डेथ के बाद भी। मतलब सिर्फ हार्ट अपनी पंपिंग करना बंद करता है, बट जो लीवर रहता है, आइज़ रहता है, ये सब फंक्शन करते हैं डेथ के बाद भी, क्योंकि वो तुरंत डिग्रेड होना शुरू नहीं होंगे। उनको जब जला दिया जाएगा या दफना दिया जाएगा उसके बाद ही वो धीरे धीरे डिग्रेड होंगे। तो हम लोग डेथ के बाद अगर उसको तुरंत निकाल लें उस ऑर्गन को और एक स्पेसिफिक कंडीशन में रखें तो वो ऑर्गन्स वर्किंग अपना करेंगे। तो जैसे कॉन्सेप्ट्स हैं ऑर्गन डोनेशन और बॉडी डोनेशन, इन सभी ने रिसेंटली अभी जल्दी ही यहाँ पे कदम लिया है, जैसे जैसे इंसानों की नीड बढ़ी। और बट लोग कहते हैं कि a liberal view behind the concept और of organ and body donation is that after death our body should be useful to the other needful person so that their miserable life would become comfortable. मतलब इसके पीछे एक लिबरल व्यू क्या है, लोग चाहते हैं कि हमारी डेथ के बाद हमारे बॉडी के ऑर्गन्स को दूसरे के काम आए, ताकि उनकी जो मिसरेबल जो प्रॉब्लम्स से भरी हुई लाइफ है वो कंफर्टेबल बन जाए। और इसी के प्रति लोगों के अवेयरनेस भी क्रिएट किए जा रहे हैं। बहुत लोगों की हम लोग जानें बचा सकते हैं अपने ऑर्गन्स और बॉडी डोनेशन करके। और जो ब्लाइंड्स रहते हैं, जिनकी आँखें ख़राब रहती हैं, उनको हम लोग अगर अपनी आइज़ दे दे तो वो दोबारा अपना विजन पा सकते हैं, इस दुनिया को वो भी देख सकते हैं अपनी खुद की आँखों से। कुछ लोगों की जानों को हम लोग बचा सकते हैं तथा उनको कंफर्टेबल बना सकते हैं ऑर्गन्स को डोनेट करके, जैसे liver, kidney, heart, heart valves, skin etcetera. और similarly body can be made available for research in medical science, मतलब कि स्टडीज़, जैसे मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स जो रहते हैं उनकी स्टडी के लिए भी ये यूज़फुल हो सकता है, क्योंकि उनकी स्टडी में ज़्यादातर ये ऑपरेशन ऑपरेशन बताया जाता है, तो वहाँ पे डेड बॉडीज़ ही यूज़ होती हैं। तो इसीलिए बॉडी अपनी लोग कुछ दे देते हैं कि भाई ये स्टूडेंट्स के लिए यूज़ होगी, वो ऑपरेशन ऑपरेशन कर सकते हैं डेथ के बाद। और बहुत सारी गवर्नमेंट और सोशल ऑर्गेनाइजेशन है जो इसकी प्रति इन अवेयरनेस बढ़ा रही हैं। और अगर हम लोग सौ साल तक रहें, अगर अर्थ ग्लोबल वार्मिंग की वजह से तबाह ना हुआ तो आगे यही होने वाला है। और कुछ चीज़ों को आप लोग याद रखें, जैसे ऑलवेज रिमेंबर यहाँ पे बोला गया है, तो organ and donation and transplantation is under the control of Transplantation Human Organs Act 1994। ये एक्ट शुरू हुआ था 1994 में ऑर्गन ऑर्गन डोनेट करने का। और इसके बाद इसमें कुछ तुरंत अमेंडमेंट्स आए, मतलब चेंजेस आए 2019, 2011 और 2014 में।
जिसकी वजह से पूरा प्रोसेस ट्रांसपेरेंट हो गया और किसी को भी चीट नहीं किया गया। मतलब आप लोग जानते हैं कि कुछ हॉस्पिटल्स ऐसे होते हैं जहाँ पे इलीगल काम होते हैं, उनके बिना परमिशन के पेशेंट्स के किडनी, हार्ट इन सभी को निकाल लिया जाता है और फिर डेड डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो ऑर्गन रैकेट कुछ लोग चलाते हैं, तो उसी के लिए अमेंडमेंट्स किए गए ताकि वो ट्रांसपेरेंट हो सके, मतलब लोग जान सके कि भाई उनका ऑर्गन किसे दिया गया या फिर कहीं हॉस्पिटल वालों ने नाजायज़ तरीके से दूसरे देश में तो नहीं भेज दिया। तो उसे ट्रांसपेरेंट बनाया ताकि किसी के साथ चीटिंग ना हो। अब समझ लेते हैं Biotechnology. हम लोगों का जो स्टेम सेल्स था वो पार्ट ख़त्म हुआ, अब पढ़ेंगे हम लोग biotechnology. So what is biotechnology? ये बहुत ही हॉट क्वेश्चन में से है दोस्तों, क्योंकि दो बार ये बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। 2019 में भी आया था, 2020 में भी आया था। 2019 में आया था 3 मार्क्स का, 2020 में तो डायरेक्ट आ गया 5 मार्क्स का। तो अगर आप लोगों ने अच्छे से लिखा है तो आपके 5 मार्क्स फिक्स है दोस्तों। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि 2 साल आ चुका है। So this year can also happen. तो Biotechnology का मतलब होता है आर्टिफिशियल जेनेटिक चेंजेस लाना और हाइब्रिडाइजेशन लाना ऑर्गेनिजम्स में ह्यूमन वेलफेयर के लिए। ये डेफिनेशन याद रखें, biotechnology is bringing about artificial genetic changes and hybridization in organism for human welfare. तो ह्यूमन वेलफेयर के लिए इनका यूज़ करना Biotechnology का, ताकि लोगों में हाइब्रिडाइजेशन आ सके। मतलब जैसे एक प्लांट है वो फ्रूट बहुत ही ज़्यादा देता है, बट जो उसकी साइज़ है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी है, और एक प्लांट है जो बहुत ही छोटा है और उस पर फ्रूट्स के लिए जगह तो आती है बट उसमें फ्रूट्स आ नहीं पाते हैं। तो अगर मैं दोनों को मिक्स कर दूं तो ये दोनों हाइब्रिडाइज हो जाएंगे और फिर उसके बाद ये प्लांट छोटा सा बन जाएगा और इस पर फ्रूट भी फटाफट आएंगे। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे एक ट्री है वो फल तो बहुत ही ज़्यादा देता है बट हमेशा उसमें कोई ना कोई डिजीजेज रहती है, बीमार रहता है। और अगर वहीं पे दूसरा ट्री है उस पर फल नहीं आते हैं बट वो कभी भी बीमार नहीं होता है, उसके पास ऐसी एबिलिटी है। तो अगर मैं दोनों को मिक्स कर दूं तो इसकी फल फल देने की एबिलिटी और इसकी बीमार ना होने की एबिलिटी दोनों मिक्स हो जाएगी और फिर उसके बाद ये एक सिंपल नॉर्मल, अ, बहुत ही हाइब्रिडाइज्ड ट्री बन जाएंगे। तो ऐसे एग्जांपल्स हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो Biotechnology में रहते हैं वो कुछ मेन एरिया रहते हैं, जैसे uses of various abilities of microbes, microbes का एबिलिटीज़ का यूज़ करना ताकि हम लोग मिल्क अल्कोहल से योगर्ट प्रोडक्शन कर सके और अल्कोहल का मोलासिस से अल्कोहल का प्रोडक्शन कर सके। प्रोडक्टिविटी सेल का बढ़ाने के लिए हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे एंटीबायोटिक्स, वैक्सीन, इन सभी का बढ़ाने के लिए। बायोमोलिक्यूल्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे डीएनए, प्रोटीन, ह्यूमन वेलफेयर में, प्लांट, एनिमल और product of desired quality, gene manipulation से हम लोग इनका यूज़ कर सकते हैं। तो यील्ड भी हम लोग जो क्वांटिटी होती है खेत में वो भी हम लोग बढ़ा सकते हैं। तो जेनेटिक नॉन जेनेटिक चेंजेस हम लोग ला सकते हैं तो इसमें सेल या फिर टिश्यू से हम लोग टिश्यू कल्चर करके या हाइब्रिड सीड से हम लोग ला सकते हैं। अब Biotechnology के बेनिफिट्स क्या हैं? It has become possible to increase per hectare yield, मतलब कि खेती जो है उसमें जो क्वांटिटी उग रही है उसको ज़्यादा बढ़ाया गया है उतने ही क्रॉप लैंड एरिया में। मतलब अगर एक एकड़ में तीस टन होता था तो उसी एक एकड़ में हाइब्रिडाइजेशन की वजह से सिक्सटी टन हो रहा है। फॉर एग्जांपल, हाँ, सिक्सटी क्विंटल हो रहा है या फिर टन, तो एक एकड़ में बहुत ही कम होता था, बट उसी एक एकड़ में Biotechnology की वजह से बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। तो एक एकड़ में तो वैसे टन तो होता नहीं है इतना, बट एग्जाम्पल के लिए। अब जो डिजीज़ पे एक्सपेंसेस थे उसको कम कर दिया गया Biotechnology के मदद से, मतलब कम हो गया उस पर खर्चा। और फास्ट फ्रूट सेटिंग वैरायटीज़ में डेवलपमेंट आ गया, जिसके कारण जो यील्ड पर एनम, मतलब कि हर हर साल जो यील्ड रहता था, जो आ, जो हम लोगों को यील्ड मिलती थी, मतलब क्वांटिटी जो हम लोगों को मिलती थी वो इंक्रीज़ हो गई। और स्ट्रेस रेजिस्टेंस वेराइटीज़ बनाई गई, जिससे वो वेरिएबल टेम्परेचर्स पे विथ स्टैंड कर सके। मतलब कि जैसे कुछ प्लांट्स होते हैं वो एनवायरनमेंट से रिस्पॉन्स नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण वो पेरिश हो जाते हैं, बट उनमें अगर हम लोग कुछ जेनेटिक चेंजेस ला दें तो वो फिर रह सकते हैं। तो वही हम लोग पढ़ेंगे। तो कुछ कमर्शियल एप्लीकेशंस दिए गए हैं Biotechnology के, आपको आएगा explain any two commercial application of biotechnology. So you have to write crop biotechnology and human health या फिर एनिमल हस्बेंड्री। तो क्रॉप Biotechnology में होता क्या क्या है? सबसे पहले हाइब्रिड सीड। हाइब्रिड सीड मतलब दो पौधों के जीन्स को एक साथ कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से उसका जो फ्रूट्स है वो ज़्यादा दे और बीमारी से बचा रहे, जैसा मैंने एग्जांपल दिया था। अब जीएम क्रॉप्स मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स। तो क्रॉप्स की जैसे जैसे उनका मतलब कि पहले डेफिनेशन पढ़ सकते हैं जेनेटिक जीएम का। तो crops developed with desired character by integrating foreign genes with their genome are called as genetically modified crops. तो जीनोम मतलब होता है वन सेट ऑफ क्रोमोसोम। तो जैसे क्रॉप्स को डेवलप करें हम लोग अपनी डिज़ायर्ड क्वालिटी में, तो उसे हम लोग बोलते हैं जीएम क्रॉप्स, उनके जीनोम में चेंजेस लाके। और high yielding varieties with resistance to disease, alkalinity, weeds, other stress like cold and drought, मतलब कि उनकी जो डिजीज़ रहती है उससे हम लोग रेसिस्टेंस प्रोवाइड कर सकते हैं, मतलब वो बीमार ना पड़े, उसमें कोई भी कीड़ों का अटैक ना हो, तो उसे हम लोग बचा सकते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स इनसे सुरक्षित रहते हैं। अब बीटी कॉटन मतलब कि बैसिलस थ्रोनजेनेसिस कॉटन, तो बैसिलस थ्रोनजेनेसिस एक बैक्टीरियम होता है, इसका जीन निकाल के कॉटन के जीन में डाल दिया जाता है, बैक्टीरिया को नहीं डाला जाता है, बैक्टीरिया के जीन को आइसोलेट किया जाता है, मतलब निकाला जाता है, अलग किया जाता है, और फिर उसके बाद उसको डाल दिया जाता है कॉटन के जीन में, इंसेक्ट कर दिया जाता है।
इंजेक्ट कर दिया जाता है। तो इसके बाद जो टॉक्सिन रहता है बॉल वॉर्म के लिए वो फटल बन जाता है, वो लीव्स और बॉल्स ऑफ कॉटन में। तो जो बॉल वॉर्म्स है वो इंसेक्ट्स है, तो उसके लिए जो अभी हम लोगों ने बैक्टीरियम का जो जीन हम लोगों ने उसमें डाला, तो उसके बाद जो बॉल वॉर्म्स थे वो पूरी तरीके से तबाह हो जाएँगे, तो बीटी कॉटन पूरी तरीके से बच जाएगा। तो अगर वो बॉल वॉर्म आएगा लीव्स को खाने तो तुरंत टॉक्सिन जो रहेगा वो उसके एलिमेंट्री कैनाल में जाएगा और उसके एलिमेंट्री कैनाल को पूरी तरीके से चकनाचूर कर देगा, क्रैक कर देगा और बॉल वॉर्म मर जाएगा। अब आता है बीटी ब्रिंजल। आपकी नई टेक्स्ट बुक में ये ब्लैक हेडिंग में होगा, I am using the old one. So BT brinjal में क्या होता है कि इसमें जो जीन रहता है बैसिलस थुरिनजेनेसिस का, उसको हम लोग आइसोलेट करके ब्रिंजल में डाल दिया जाता है और उसी तरीके से ब्रिंजल में भी कुछ पेस्ट्स होते, कुछ इंसेक्ट्स होते हैं जो कि हार्मफुल होते हैं, तो उनको मारने के लिए यूज़ होता है। अब बात करते हैं गोल्डन राइस का। तो गोल्डन राइस में विट, विटा, विटामिन ए जो होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं बीटा कैरोटीन, इवेंचुअली गोल्डन जो कलर आता है वो विटामिन ए की वजह से आता है। तो अगर विटामिन ए का हम लोग अमाउंट बढ़ा दें, बीटा कैरोटीन का अमाउंट अगर हम लोग बढ़ा दें, तो वो कलर कितना ज़्यादा आ जाएगा। तो पढ़ते हैं, a gene synthesizing the vitamin A has been introduced in this variety of rice. मतलब वो जीन जो विटामिन ए का सिंथेसाइजेशन करता है उसका हम लोग वेराइटी इसमें इंक्लूड कर दे रहे हैं राइस में। और इसके बाद जो नॉर्मल वेराइटी था राइस का वो समझ लीजिए पाँच यूनिट्स कलर देता था, बट अभी जो बीटा कैरोटीन के लिए हम लोगों ने जो जीन इंजेक्ट किया उसके बाद ये तेईस गुना ज़्यादा, मतलब ट्वेंटी थ्री फाइव जा वन हंड्रेड फिफ्टीन, उससे ज़्यादा ये कलर देगा इसको। तो सोच सकते हैं कितना ज़्यादा गोल्डन कलर आ जाता होगा। तो ये स्टार्ट हुआ था 2005 में। अब बात करते हैं हर्बिसाइड टॉलरेंट प्लांट, मतलब plant which have soft stem, उन वो प्लांट जिसके सॉफ्ट स्टेम होते हैं, हर्ब्स होते हैं वो। तो वीड्स जो रहते हैं वो हमेशा grow growth of main crop में अफेक्ट करते हैं। वीड्स मतलब वो घास फूस जो कि काम की नहीं रहती है। तो ये सब क्या करते हैं, हमेशा ग्रोथ में रुकावट डाल देते हैं, क्योंकि पूरा पानी न्यूट्रिशन यही लोग ले लेते हैं वीड्स। तो अनवांटेड ग्रासेज और plants in the field is called as weeds. तो हर्बिसाइड्स को अगर हम लोग यूज़ करें वीड्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए तो वो मेन क्रॉप को भी अफेक्ट तो कर देगा। इसके लिए जो हर्बिसाइड टॉलरेंट प्लांट होते हैं ऐसे लोगों को डेवलप किया जाता है जिसके कारण हम लोग जिस खाली वीड्स को डिस्ट्रॉय कर सके। मतलब कि ये हर्बिसाइड टॉलरेंट प्लांट खुद ब खुद वीड्स को डिस्ट्रॉय कर देंगे। अब बात करते हैं बायो फर्टिलाइज़र्स की। तो बायो फर्टिलाइज़र्स में due to bio fertilizer Use of chemical fertilizers has been rejected, मतलब कि बायो फर्टिलाइजर के यूज़ के वजह से केमिकल्स का यूज़ ख़त्म हो गया है। Nitrogen fixation and phosphate solubilization ability of the plants are improved. Nitrogen fixation fixation मतलब कि राइबोसोम जो आता है वो नाइट्रोजन सप्लाई करता है और कार्बन सी ओ टू सप्लाई कर देता है, तो इसे बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो वो भी इम्प्रूव हो गई है उनकी वो एबिलिटी। कुछ बैक्टीरिया रहते हैं जैसे राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, नॉस्टॉक, एजोला, ये सब यूज़ करते हैं हम लोग as a bio fertilizers, bio fertilizers की तरह यूज़ करते हैं हम लोग। और पिछले साल हम लोगों ने कुछ जीएम प्लांट्स के बारे में पढ़ा था कि किस तरीके से उनके कैरेक्टर्स नेक्स्ट जनरेशन में आ जाते हैं। अब बात करते हैं एनिमल हस्बेंड्री की। तो एनिमल हस्बेंड्री में होता क्या है कि अभी समझ लीजिए कि एक एनिमल है जो रिप्रोडक्शन कर सकता है और एक एनिमल है जो रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता है। तो जो एनिमल रिप्रोडक्शन करता है उसके अंदर जैसे ही एम्ब्रियो फॉर्म होता है उसको तुरंत एम्ब्रियो को निकाल लिया जाता है और फिर दूसरे एनिमल के अंदर डाल दिया जाता है। इंसेमिनेशन किया जाता है ताकि जो मेंबर्स हैं उसको इंक्रीज़ किया जा सके। तो एनिमल हस्बेंड्री में यही किया जाता है, उसका एम्ब्रियो निकाल के उसके में मतलब खिलवाड़ करते रहते हैं साइंटिस्ट लोग। इसके वजह से इम्प्रूवमेंट आ जाती है दोनों में, क्वांटिटी में भी क्वालिटी में भी एनिमल के प्रोडक्ट्स में, जैसे मिल्क, मीट, वूल एक्सेट्रा। और एनिमल्स को जो स्ट्रेंथ रहता है वो भी बहुत ही ज़्यादा डेवलप हो जाता है इसके कारण। अब बात करते हैं ह्यूमन हेल्थ में Biotechnology का कैसा मदद है। तो ह्यूमन हेल्थ में डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट बहुत ही ईजी हो गया है, क्योंकि डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट ये दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ह्यूमन हेल्थ के। जैसे कोई भी बीमारी हुई तो उसका पहले डायग्नोसिस करना पड़ेगा और फिर उसके बाद ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। मतलब अगर आप लोग डायग्नोसिस नहीं करोगे, बीमारी को पहचानोगे नहीं, तो उसका ट्रीटमेंट कैसे करोगे। तो treatment and diagnosis, these are the two important aspects of human health. तो Biotechnology की मदद से हम लोग अगर एक इंसान में वो सिम्पटम नहीं भी दिख रहे हैं, समझ लीजिए एक इंसान को आ, कोई भी बीमारी है, बड़ी सी बीमारी है, जैसे अनीमिया हो गया है, बट हम लोग को सिम्पटम नहीं दिख रहे हैं क्योंकि अभी नया नया हुआ है, but still we can find out that he had anaemia by the method of biotechnology. तो कुछ बीमारियां होती है जैसे एड्स, तो एड्स का हम लोग और डेंगू का, इन लोगों का हम लोग डायग्नोसिस मिनटों में कर सकते हैं और ट्रीटमेंट भी अर्लीस्ट स्टेज में की जा सकती है, क्योंकि फिर लास्ट स्टेज में गए आप तो आपको शायद डेथ ही हो जाएगी। बट अगर आप लोग Biotechnology का यूज़ करें so your life can be saved. और वेरियस मेडिसिन्स भी रहती हैं जो कि डिजीज़ेस के लिए यूज़ करती हैं हम लोग, जैसे hormone insulin is used in the treatment of diabetes. तो सबसे पहले क्या करते थे इंसुलिन का हम लोग, जब डायबिटीज़ में होता क्या है, इंसुलिन बनना बंद हो जाता है, तो इंसुलिन सबसे पहले हम लोग घोड़ों में से निकालते थे और उसको इंजेक्ट कर देते थे, उसके टैबलेट्स बनाया करते थे। बट अभी कैसा होता है कि हम लोग इंसुलिन को ना निकाल के जो जीन्स के वजह से इंसुलिन प्रोड्यूस हो रहा है वो जीन ही हम लोग आइसोलेट कर सकते हैं और उसकी वजह से हम लोग बना लेते हैं अपना दवा। तो पहले जब हॉर्स के पैनक्रियाज में से ये सब निकाला जाता था तो लोग बुरा मानते थे, मतलब कि नॉन वेजिटेरियंस को बहुत ही ख़राब लगता था। वेजिटेरियंस जो लोग थे, शाकाहारी लोगों को ये नापसंद था, तो उनके लिए ये सब किया गया। तो इसके वजह से ह्यूमन इंसुलिन जीन जो रहता है वो जीनोम में इंसर्ट किया जाता है बैक्टीरिया के, और उसकी वजह से वैक्सीन्स और एंटीबायोटिक्स बनाए जाते हैं। अब बढ़ते हैं vaccines and vaccination. Vaccine in the antigen containing material given to acquire either permanent or temporary immunity against a specific pathogen or disease. तो वैक्सीन जो रहती है वो एंटीजन कंटेनिंग मटेरियल होती है जो हम लोग देते हैं कुछ परमानेंट या फिर टेम्परेरी इम्यूनिटी अगेंस्ट, मतलब कि इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इसको हम लोग देते हैं, क्योंकि एड्स और एचआईवी ये सब बीमारी कैसी होती है कि इसमें आपको इम्यूनि-, इम्यून सिस्टम जो होगा वो टेम्परेरी नहीं परमानेंट के लिए आपका एकदम काम करना बंद हो जाएगा और आपकी इम्यूनिटी बहुत ही कम हो जाएगी। तो उनकी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए लगातार उनकी दवाइयाँ दी जाती है, इसीलिए जब तक वो ज़िंदा रहते हैं तब तक वो दवाइयाँ खाते हैं। तो ट्रेडिशनली वैक्सीन्स जो रहती थी उनको पैथोजन से बनाया जाता है, बनाया जाता था। जैसे इसको हम लोग रिलेट करते हैं तो पहले क्या करते थे कि पैथोजेंस को लेते थे, जो हार्मफुल बैक्टीरिया है उनको लेते थे, और फिर बैक्टीरिया वायरस कुछ भी हो सकता है, तो उसके बाद उनको किल कर दिया जाता था, मार दिया जाता था। किल्ड पैथोजेंस को हम लोग लेते थे ताकि ह्यूमन के अंदर जब जाए तो बच जाए। तो जब ह्यूमन के अंदर इन वैक्सीन्स को डाला जाता था तो जो ह्यूमन का ब्रेन था वो इस जो पैथोजेंस है इनको पहचान लेता था कि ये हार्मफुल है, तो वो उसको हार्म नहीं करने देता था, बट ऑलरेडी वो किल्ड है। तो एक बार ब्रेन को समझ में आ गया कि ये किल्ड पैथोजन है, ये डिस्ट्रॉय नहीं कर सका, बट ऐसा हो सकता है कि आगे चल के कोई ऐसा पैथोजन दोबारा आए और वो डिस्ट्रॉय करे, हार्म करे हमारी बॉडी को, तो वो दोबारा वैसे पैथोजेंस को आने ही नहीं देगा। जैसे आपने अपने घर का दरवाज़ा रोज़ खुला छोड़ देते थे और फिर उसके बाद एक दिन आपके घर में चोरी हो गई, तो उसके बाद से आपने क्या किया कि, अ, आपने ग-, दरवाजे को बंद करना शुरू कर दिया, या फिर आप ताला नहीं लगाते थे तो एक दिन चोर आए बट चोरी नहीं हुई, मतलब वो चोर डेड थे, मतलब जैसे पैथोजेंस यहाँ पे डेड हैं तो वैसे ही वो आए बट चोरी हुई नहीं, हार्म नहीं हुआ उनके वजह से, बट दोबारा तो आप ध्यान रखोगे क्योंकि आपको मालूम है कि यह घटना दोबारा घट सकती है। तो उसी तरीके से ब्रेन को भी मालूम है कि ये पैथोजन आया दोबारा आ सकता है, इसको रोकना है हम लोगों को, तो इसलिए वो लोग उसकी इमेज खींच लेते हैं ब्रेन और उसको हमेशा एनालाइज करके रखते हैं, और जैसे ही वो दोबारा आता है तो उसको ये हम किल कर लेता है या फिर आने ही नहीं देता है।
तो वैक्सीन्स में वही किल्ड पैथोजेंस को डाला जाता था ह्यूमन के अंदर। बट कभी कभी क्या होता था कि जो पैथोजेंस है वो किल्ड नहीं है, वो एक्टिव हैं, मतलब कि ज़िंदा हैं, बट साइंटिस्ट समझ नहीं पाते थे, तो इसके कारण वैक्सीन लगाने से तुरंत डेथ हो जाती थी। जैसे अभी वैक्सीन जैसे मैंने लगवाया तो पैथोजन जो मेरे अंदर छोड़ा गया वो एक्टिव था, तो पहली बार में तो ब्रेन ने पहचाना ही नहीं, तो वो तुरंत हार्म करके चला गया। तो मैंने खुद को पैर पे कुल्हाड़ी मार ली वैक्सीन लगवा के। तो इसकी वजह से बहुत सारे केसेस भी हुए थे बीच में, बच्चों की बहुत सारे लोगों बहुत सारे बच्चों की डेथ हो गई थी। तो इसके बाद गवर्नमेंट ने डिसाइड किया भाई हम लोग इसका अल्टरनेटिव मेथड निकालेंगे। उन लोगों ने क्या किया कि जो पैथोजेंस है उनके जीन्स को आइसोलेट किया और जीन्स को आइसोलेट निका आइसोलेट करके पैथोजेंस में से उससे वैक्सीन बनाई और इसे सेफर वैक्सीन बना बना दी गई, जिससे लोगों की जानें बची रहे। अब जो प्रोटीन्स रहते हैं जो एक एंटीजन की तरह एक्ट करते हैं उसको हम लोग प्योर फॉर्म में इंजेक्ट करते हैं। आ, मतलब कि जब हम लोग वहाँ से जीन को आइसोलेट करते हैं तो उसके बाद उसको सिंथेसाइज करके प्रोटीन बनाते हैं और फिर उस प्रोटीन को हम लोग इंजेक्ट कर देते हैं, ना कि किसी सेमी एक्टिव या फिर किल्ड पैथोजन को इंजेक्ट करें। तो इसकी मदद से वो तो जीन है, वो तो कुछ हार्म करेगा नहीं, तो इसकी मदद से हम लोगों को अभी वैक्सीन सेफ रहते हैं, बट पहले सेफ नहीं हुआ करती थी। तो ये प्रोटीन्स जो रहते हैं वो हमें डिजीज़ेस से बचाते हैं, इम्यून सिस्टम की डिजीज़ से, और इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करते हैं। तो इस तरीके से वो एक्टिव करके लोगों को सेफ रखता है। तो जैसे पोलियो, हेपेटाइटिस, इन सभी के जो वैक्सीन्स बनाए जाते हैं वो सेफर रहते हैं। अब बात करते हैं एडिबल वैक्सीन्स की। तो एडिबल वैक्सीन्स मतलब जो खाने में वैक्सीन्स का इस्तेमाल होता है वो किस तरीके से होता है, चलिए। तो work on production of edible vaccine is in progress and presently potatoes are being produced with the help of biotechnology. मतलब कि अभी पोटैटोज़ में वैक्सीन्स ला दी गई हैं। जो कुछ एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है विब्रियो कॉलेरा और ई कोलाई। ई कोलाई क्या करता है कि कुछ डिजीज़ ला देता है जिसके कारण जो पोटैटोज़ रहते हैं वो हमें इन डिजीज़ से बचा के रखते हैं। ई कोलाई हम लोगों को डिजीज़ेज दे सकता है, जैसे कॉलेरा या फिर अलग अलग डिजीज़ेज दे सकता है, बट अगर हम लोग इन्हें वैक्सीन्स की तरह इस्तेमाल करें तो हम लोग बचा सकते हैं अपने आप को। तो एडिबल वैक्सीन्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, मतलब कि खाने में किस तरीके से वैक्सीन्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, जो ई कोलाई था उसको उसमें से जीन निकाला गया। जीन निकालने के बाद उसको जो प्लांट था उसमें से प्लांट के ट्री में हम लोगों ने आ, मतलब कि जो पोटैटो का प्लांट है उसमें हम लोगों ने डाल दिया। और फिर उसमें डालने के बाद जो पोटैटो प्रोड्यूस हुआ उसमें वो जीन आ गया होगा, तो उसकी वजह से हम लोगों की इम्यूनिटी तगड़ी हो जाती है और पैथोजेंस को हम लोग रोक लेते हैं।
जैसे सबसे पहले आइसोलेशन हुआ जीन्स का पैथोजन में से, फिर ट्रांसजेनिक प्लांट वायरस निकाला गया, फिर दोनों को एक साथ किया गया, फिर प्लांट में उसको डाल दिया गया, जिसके कारण एडिबल वैक्सीन्स तैयार हो गई। अब ट्रीटमेंट हम लोग कैसे करते हैं? Biotechnology की मदद से हम लोग हार्मोन्स को एक्टिवेट कर सकते हैं, जैसे इंसुलिन, सोमैटोस्टेटिन और ब्लड क्लोटिंग फैक्टर से। तो जो इंसुलिन होता है वो ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल करता है और ब्लड क्लोटिंग फैक्टर मतलब जगह जगह पे जो खून जमते रहते हैं तो इनसे बचाता है। और दो सोमैटोट्रोपिन होता है वो ग्रोथ हार्मोन्स के लिए मदद करता है पिट्यूटरी ग्लैंड में। अब बात करते हैं इंटरफेरॉन की। इंटरफेरॉन जो होता है वो group of small size protein होता है मॉलिक्यूल, जो वायरल डिजीज़ में मदद करता है। तो ये सब प्रोड्यूस कर सकते हैं हम लोग ब्लड में। तो Biotechnology के मदद से हम लोग ई कोलाई को प्रोड्यूस कर सकते हैं, इंटरफेरॉन को प्रोड्यूस कर सकते हैं ई कोलाई की मदद से। अब जीन थेरेपी क्या होता है? जीन थेरेपी मतलब कि जेनेटिक डिसऑर्डर्स को ट्रीटमेंट देने के लिए सोमैटिक सेल में ये पॉसिबल हो गया है Biotechnology के मदद से। जैसे फिनाइल केटोन्यूरिया जो होता है वो जेनेटिक चेंजेस की वजह से एराइव हो जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं पीकेटी। और जो हिपेटोसाइट्स होते हैं मतलब लीवर सेल्स होते हैं, उनमें प्रॉब्लम आ जाती है, बट इनको ट्रीट करना बहुत ही ईजी हो गया है जीन थेरेपी की मदद से। इस मेथड को हम लोग बोलते हैं सोमैटिक सेल जीन थेरेपी। और जो सेल्स रहते हैं आ, हमारी बॉडी में, except sperm and ova are called as somatic cell. इन दोनों को छोड़ के हम लोग बाकी सारे सेल्स को बोलते हैं सोमैटिक सेल, क्योंकि ये दोनों जम सेल होते हैं। अब क्लोनिंग क्या होता है दोस्तों? तो क्लोनिंग में हम लोग क्या करते हैं कि प्रोडक्शन ऑफ रेप्लिका, किसी भी ऑर्गेनिज्म का हम लोग रेप्लिका बना लेते हैं। किस तरीके से बनाते हैं? जब भी सेल फॉर्म होता है तो उसको ला के हम लोग उसमें से जो दूसरा सेल रहता है उसको हम लोग निकाल लेते हैं। तो मतलब स्पर्म एंड ओवा में से हम लोग ओवा को निकाल लेते हैं और फिर इसको ही रहने देते हैं। तो इसके बाद जो भी ऑर्गेनिज्म बनेगा वो सेम टू सेम एक ही के जैसा रहेगा। तो क्लोन को हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं न्यूक्लियस में फ्यूज़न करा के सोमैटिक सेल में। किसी के भी ओवम को अगर हम लोग निकाल दें उसमें से तो उसमें स्पर्म की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ ओवम को अगर हम लोग रखेंगे तो सेम टू सेम प्रोड्यूस हो जाएंगे। जैसे डॉगीज़ के बच्चे सेम टू सेम डॉगीज़ की ही तरह होते हैं, तो वैसे ही वहाँ पे भी होता है। तो स्पर्म को निकाल दिया जाता है, ओवम को सिर्फ वहाँ पे रखा जाता है, जिससे सेम टू सेम रेप्लिका बन जाता है। अब यहाँ पे कुछ ट्रीटमेंट के लिए आपको हार्मोन्स का नाम दिया गया है। तो इंसुलिन यूज़ होता है डायबिटीज़ को ट्रीटमेंट करने के लिए, सोमैटोस्टैटिन यूज़ होता है ड्वार्फनेस मतलब ड्वार्फिज्म को ट्रीटमेंट देने के लिए, इराथ्रोपोइटिन अनेमिया के लिए, factor eight haemophilia, interleukin cancer के लिए, इंटरफेरॉन वायरल इन्फेक्शन के लिए। तो ये याद रखें आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब बात करते हैं थेरेपेटिक क्लोनिंग की।
तो स्टेम सेल्स को हम लोग डिराइव कर सकते हैं लेबोरेटरी में सोमैटिक सेल में से, तो उसमें से स्टेम सेल को हम लोग दोबारा निकाल सकते हैं और वेरियस डिजीज़ को हम लोग स्टेम सेल से ट्रीट कर सकते हैं। जैसे similar to cells genes can also be cloned and millions of copies of same gene can be produce. जैसे हम लोग सेल्स की तरह जीन्स की भी कॉपीज़ को बना सकते हैं और इससे हम लोग जीन के बहुत सारे कॉपीज़ बना के उसको एक ही जीन को हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं और फिर उनका यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग कामों के लिए। Controlling the inheritance of hereditary diseases continuous of generation, मतलब कि जैसे कुछ डिजीजेज होती है तो जो जनरेशन टू जनरेशन पास होते जाती हैं, बट उनको हम लोग रोक सकते हैं किससे, थेरेप्यूटिक क्लोनिंग के मदद से। Continuous of generation enhancing the specific tendency may become possible due to cloning technique. Cloning technique की मदद से इनको रोकना पॉसिबल हो गया है। However there is a world wide opposition to human cloning on various issues. But इस पर बहुत सारे अपोजिशंस है कि क्लोनिंग आप नहीं कर सकते क्योंकि इंसान को सिर्फ ऊपर वाला ही बना सकता है, आप कौन होते हैं इंसान को बनाने वाले। तो इसीलिए इन्हीं सभी इश्यूज़ के कारण बहुत सारे अपोजिशंस आते हैं, तो क्लोनिंग को बंद कर दिया गया है। बट क्लोनिंग एक बार की गई थी जहाँ पे डॉली शिप को बनाया गया था, इसका क्लोन निकाला गया था। तो ए, ये दोनों शिप को अगर आप लोग, अगर आप लोग देखें तो एक दूसरे के एकदम सिमिलर है। तो ये स्कॉटलैंड में बनाया गया था क्लोनिंग टेक्निक की मदद से 1996 में, तो इसका नाम रखा गया था डॉली। इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट और वाइट Biotechnology होता क्या है, तो various industrial chemical can be produce through less expensive progress. बहुत सारे केमिकल्स को हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं कम खर्चों में, जैसे alcohol production from sugar molasses with the help of transgenic yeast. अगर हम लोग ट्रांसजेनिक यीस्ट का यूज़ करें तो अल्कोहल को आसानी से प्रोड्यूस कर सकते हैं कम खर्चे में। अब एनवायरनमेंट में Biotechnology का क्या काम है वो पढ़ते हैं। तो it has become possible to solve environmental related various problems with the help of biotechnology. Biotechnology की मदद से हम लोग एनवायरनमेंट की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे माइक्रोबियल टेक्निक से हम लोग सीवेज को रोक सकते हैं। सीवेज जो रहता है उसमें बहुत सारे ऑर्गेनिक मैटर होते हैं और अगर उसको वाटर बॉडीज़ में छोड़ दिया गया तो ऑर्गेनिक मैटर उसमें ऑक्सीडाइज हो जाएगा डिजॉल्व ऑक्सीजन के मदद से, और फिर उसके बाद जो डिजॉल्व ऑक्सीजन रहेगा वाटर में वो डिक्रीज़ हो जाएगा क्योंकि वो रिएक्ट करते रहेगा, जिसके कारण एक्वाटिक लाइफ को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो जो सीवेज रहता है उसको तभी नि-, बाहर निकाला जाता है जब उसमें माइक्रोबियल टेक्निक से ऑक्सीडेशन करा के ऑर्गेनिक मैटर्स को हटा दिया जाए, उसके बाद उसको वाटर बॉडीज में छोड़ा जाता है। तो इसके लिए माइक्रोब्स का यूज़ करते हैं। माइक्रोब्स जो रहते हैं वो लार्ज स्केल पे बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं और कंपोस्ट के प्रोडक्शन में भी ये यूज़ होते हैं, जहाँ पे सॉलिड ऑर्गेनिक वेस्ट मटेरियल का यूज़ कर सकते हैं। Bio remediation, bio pesticide, bio fertiliser, bio sensors etcetera are some new concepts in biotechnological method. अब इसमें ये चार कुछ न्यू कॉन्सेप्ट्स हैं। तो बायो रेमेडिएशन सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं। तो बायो रेमेडिएशन मतलब कि to solve any problem with the help of organism, मतलब कि ट्रीटमेंट करना पॉल्यूशन का।
तो removal of pollution is called as bio remediation. तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, एब्जॉर्ब कर लेते हैं टॉक्सिक केमिकल्स को या फिर उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स को प्लांट्स की मदद से या फिर कुछ ऑर्गेनिजम्स की मदद से। इसमें जो प्लांट्स रहते हैं उसको यूज़ कर सकते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं फाइटो रेमेडिएशन। बायो रेमेडिएशन मतलब Biotechnology की मदद से, बायोलॉजी की मदद से, फाइटो रेमेडिएशन मतलब प्लांट्स की मदद से। इसके कुछ एग्जाम्पल्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जो स्यूडोमोनास बैक्टीरिया रहता है वो हाइड्रोकार्बन और ऑयल पॉल्यूटेंट्स को हटा देता है सॉइल और वाटर में से। डिटेल में जानना है तो आप लोग लास्ट वीडियो देख सकते हैं सेवेंथ चैप्टर का। अब जो टेरिस विटाटा होता है वो आर्सेनिक एब्जॉर्ब कर लेता है सॉइल में से। टेरिस विटाटा मतलब टेरिडोफाइटा का है और जो आर्सेनिक है वो एक पॉल्यूटेंट है। और जो जेनेटिकली मॉडिफाइड वेराइटी है इंडियन मस्टर्ड की, वो सेलेनियम ऑब्टेन कर सकती है सॉइल में से, एब्जॉर्ब कर सकती है। सनफ्लावर जो सूरजमुखी रहता है वो यूरेनियम और आर्सेनिक को एब्जॉर्ब कर सकता है। और जो डीनोकॉकस राइडोड्यूरेंस होते हैं, ये बैक्टीरियम हाईली रेडिएशन रेजिस्टेंस होते हैं। इसकी मदद से जो रेडिएशंस निकलती हैं रेडियो एक्टिव डेब्रिसेस में से, कचरे में से, उसमें से ये एब्जॉर्ब कर सकता है। तो इसे जेनेटिकली मॉडिफाइड किया गया है जिसकी मदद से ये इसके पास ये एबिलिटी है। अब कुछ ग्रासेस है जैसे अल्फाल्फा और क्लवर और राई, इनको यूज़ किया जाता है फाइटो रेमेडिएशन में। तो ये कुछ आप लोग इनका नाम और फंक्शन आप लोग याद रखें, बहुत ही आईएमपी है दोस्तों, ज़रूर याद रखें। आपको बोर्ड एग्जाम में नहीं तो प्रीलियम या फिर सेमेस्टर के एग्जाम्स में ज़रूर दिखेंगे। फूड Biotechnology मतलब कि जो फूड आइटम्स रहते हैं जैसे bread, cheese, wine, beer, yogurt, vinegar, ये सब प्रोड्यूस होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की मदद से। और ये फूड आइटम्स जो रहते हैं ये पुराने हैं जो कि Biotechnology की मदद से प्रोड्यूस हो रहे हैं, क्योंकि बहुत टाइम से हो रहे हैं ये सब प्रोड्यूस। ब्रेड हम लोग आज से थोड़ी ना खा रहे हैं। अब डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है? तो डीएनए सीक्वेंस जो रहता है वो हर पर्सन का अलग-अलग रहता है, तो इसकी मदद से हम लोग क्रिमिनल्स को पहचान सकते हैं। तो इसे हम लोग बोलते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग मेथड। तो इसमें क्या होता है, हम लोग ब्लड लेते हैं। समझ लीजिए आपको जहाँ पे भी क्राइम हुआ है वहाँ पे किसी का ब्लड मिला है आपको, तो वहाँ पे आप उसका ब्लड उलाओ, ब्लड उठाओ और उसमें आरबीसी में मत जाओ क्योंकि आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता है। डब्ल्यूबीसी में जाओ आप लोग और डब्ल्यूबीसी में जो जेल इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो प्रोसेस करो और फिर उसके बाद उसमें डीएनए सीक्वेंस आप लोग देखोगे। तो डीएनए सीक्वेंस अगर दोनों का सेम है तो आप लोग को पता चलेगा कि ये जो खून है वो उसी इंसान का है जिसका मर्डर हुआ है। तो इस तरीके से डीएनए फिंगरप्रिंटिंग मेथड होता है। तो इसमें ब्लड में जाते हैं, ब्लड में डब्ल्यूबीसी में जाते हैं और फिर उसमें जेल इलेक्ट्रो प्रोसेस करते हैं जिसके मदद से डीएनए जो रहता है उसकी सीक्वेंसिंग हो जाती है। तो सीक्वेंस से हम लोगों को पता चल जाता है कि मैच हो रहा है या नहीं मैच हो रहा है। तो इसी की मदद से हम लोग किसी भी पिता के बच्चे को जो बिछड़ गया था बहुत पहले उसका भी पता लगा सकते हैं।
और ये डिंगर डीएनए फिंगर प्रिंटिंग मेथड और डायग्नोसिस, डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं, कुछ रिसर्च हैं जो परफॉर्म किए जाते हैं हैदराबाद में। अब ऑयल स्पिलेज ओशंस में जो होते हैं उसको हम लोग कैसे क्लीन कर सकते हैं, तो इनको क्लीन करने का तरीका आपको पता था स्यूडोमोनास स्पीसीज़ का। तो क्लीनिंग जो ओशन का होता है वो हम लोग सस्ते में आजकल कर सकते हैं, अ, क्योंकि ऑयल डाइजेस्टिंग और फास्ट मल्टीप्लाइंग बैक्टीरिया के मदद से। तो ये बैक्टीरियाज आप लोग जानते हैं। तो इनका जो डेवलपमेंट था वो डॉक्टर आनंद मोहन चक्रवर्ती ने किया था पहली बार। तो दोस्तों अब पढ़ते हैं important stages in the agricultural development. तो एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट में कौन-कौन से ऐसे स्टेजेस आए हैं जिनके मदद से हमने बहुत बड़ी सक्सेस हासिल की है, बहुत बड़ी अचीवमेंट पाई है। तो सबसे पहला है इसमें ग्रीन रेवोल्यूशन। तो हम लोग जानते हैं कि ट्वेंटीथ सेंचुरी में पूरे वर्ल्ड की, not only India but also the whole world have suffered from the problem due to population explosion. Explosion of population मतलब कि इंडिया से लेके चाइना तक हर जगह पे ट्वेंटीथ सेंचुरी में पॉपुलेशन बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा था और इसके कारण सभी कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई, जैसे अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ को खास करके, क्योंकि जो फूड था वो सभी को नहीं मिल पा रहा था। जो पुअर पीपल थे, जो गरीब लोग थे और उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा थी, सुखी परिवार नहीं था, उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा फूड की प्रॉब्लम से सफ़र करना पड़ता था, उनको बैड क्वालिटी के फूड मिलते थे। तो बहुत सारे मेथड को यूज़ किया गया और ताकि हम लोग जो अन्न उगा रहे हैं उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा री मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड मिल सके, जो खेती हो रही है उसमें सबसे ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग अन्न निकाल सके। तो इन सभी मेथड्स को कलेक्टिवली कहा जाता है ग्रीन रेवोल्यूशन। तो इसमें क्या किया गया कि जो ड्वार्फ वैरायटीज़ थी व्हीट और राइस की, उसको इम्प्रूव किया गया, उसमें फर्टिलाइज़र पेस्टिसाइड्स का अच्छे से यूज़ किया गया। इसके कारण जो फूड ग्रेन्स थे वो ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए, मतलब प्रोडक्शन उनका ज़्यादा हो गया और इसके वजह से लार्ज पॉपुलेशन को बचा लिया गया भूखमरी से, वरना भूखमरी से पता नहीं कितने सारे लोग मर जाते हंगर से। और इसका कंट्रीब्यूशन, इसका जो पूरा क्रेडिट जाता है वो जाता है डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग को और हमारे इंडिया के डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। इंडिया और यूएसए दोनों ने कंट्रीब्यूट किया था ग्रीन रेवोल्यूशन में। तो इसमें बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स और लेबोरेटरीज़ भी हैं जिन्होंने नई नई वैरायटीज़ बनाई हैं क्रॉप्स की, जैसे आई ए आर आई मतलब Indian Agricultural Research Institute, New Delhi, National Citrus Research Institute, Nagpur and allied branches, Indian Institute of Science, National Pomegranate Research Institute Solapur. तो ये सभी इंस्टीट्यूट्स हैं जो वर्क करते हैं और डेवलपमेंट के लिए। अब आता है वाइट रेवोल्यूशन। वाइट रेवोल्यूशन हुआ था मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स के वजह से, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही थी तो इतने सारे मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स थे नहीं कि लोगों तक पहुंच पाए। तो इसमें जो डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे उन्होंने इसमें यूज़ किया Biotechnology का, और उन्होंने क्या किया कि एक मूवमेंट था, कोऑपरेटिव मूवमेंट, डेयरी मूवमेंट था आनंद का गुजरात में। और उसमें क्या किया उन्होंने कि कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, Biotechnology का यूज़ किया, जिसकी मदद से जो मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स है उनकी क्वांटिटी प्लस क्वालिटी दोनों इम्प्रूव हो गए और सबको फिर दूध मिलने लगा। तो ग्रीन रेवोल्यूशन मतलब कि फूड ग्रेन्स का यील्डिंग ज़्यादा बढ़ाना, वाइट रेवोल्यूशन मतलब कि मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स का बढ़ाना। तो इसीलिए वाइट रेवोल्यूशन लाया गया ताकि उन लोग जो भी दूध की प्रोडक्शन है उससे लोगों की नीड्स को कंप्लीट कर सके। तो white revolution doctor Verghese Kurien और green revolution doctor M S Swaminathan, ये दो नाम आप लोग याद रखें। अब आया ब्लू रेवोल्यूशन। तो वाइट मतलब सफ़ेद, सफ़ेद मतलब दूध, ग्रीन मतलब हरा, हरा मतलब हमारे खेत, अब ब्लू, ब्लू मतलब नीला और नीला हमारा पानी। तो ब्लू रेवोल्यूशन आया किस पे? ब्लू रेवोल्यूशन देखते हैं। Production of various useful aquatic organism with the help of water is called as blue revolution. Blue blue revolution मतलब कि ऑर्गेनिजम्स, एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स मतलब जो पानी में रहने वाले प्राणी है उनका प्रोडक्शन करना वाटर की मदद से, उसे हम लोग बोलते हैं ब्लू रेवोल्यूशन। तो farm ponds and fishes are very common in East Asian countries. तो फार्म पॉन्ड्स मतलब पॉन्ड्स में जो पिस्की कल्चर होता है और जो फिशेस पाई जाती है वो बहुत ही कॉमन है एशियन कंट्रीज़ में, ईस्ट में। बट जो पीपल लोग हैं उन लोग सिर्फ फ़िश को कल्टीवेट करने का नहीं सोचते, बट ऑल्सो उन लोग श्रिम्स को भी और एक्वाटिक प्लांट्स और एनिमल्स को भी कल्टीवेट करने का सोचते हैं। मतलब उनको अब बढ़ाना चाहते हैं उनके नंबर्स को, फिश, श्रिम्स और अदर एक्वाटिक प्लांट और एनिमल्स को भी। गवर्नमेंट इंडिया ने वो किया है, मतलब कि कसम खाई है कि हम लोग इंक्रीज़ कर देंगे प्रोडक्शन, लोगों को इनकरेज करके पिस्की कल्चर के प्रति by launching the programme Neel Kranti mission 2016। 50% to 100% subsidize are offered in this case. तो सब्सिडी मिलती है इसमें सभी को कि डिस्काउंट मिलता है सभी को। तो इसमें पिस्की कल्चर जब लोग करते हैं, पिस्की कल्चर मतलब कि फिशेस को पालना प्लस उनके नंबर्स को बढ़ाना। तो marine and fresh water fishery is possible on a large scale. इसके कारण मरीन प्लस फ्रेश वाटर दोनों ही फिशरी पॉसिबल है लार्ज स्केल पे। Fresh water fishes like rohu, catla and other fishery products like shrimps and lobsters are being cultured on a large scale. इसके बाद इन सभी को कल्चर किया गया लार्ज स्केल पे। अब आते हैं फर्टिलाइज़र्स। फर्टिलाइज़र्स दो टाइप के यूज़ होते हैं जो आ, के खेती में यूज़ होते हैं। पहला ऑर्गेनिक मैन्योर और जो दूसरा है वो केमिकल फर्टिलाइज़र। तो ज़्यादातर तो आजकल गाँवों में देखा जाता है कि आ, हम लोग केमिकल फर्टिलाइज़र्स का यूज़ करते हैं, but water holding capacity of the soil improves with soil conservation. But अगर हम लोग मैन्योर का यूज़ करें, ऑर्गेनिक मैन्योर का, तो उनके यूज़ की वजह से सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी पता प्लस उसका कंजर्वेशन दोनों ही इम्प्रूव हो जाता है। बट वहीं अगर हम लोग केमिकल फर्टिलाइज़र्स का यूज़ करें तो कुछ दिन बाद वो ज़मीन उपजाऊ नहीं रह जाएगी।
तो upper layer of the soil essential in agriculture is formed due to humus formation. Various essential elements like N P K can be available to crops due to earthworms and fungi. Crops और अर्थवॉर्म और फंजाई की मदद से ये सभी एलिमेंट्स को ला सकते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। और सॉइल लेस फार्मिंग में that is hydroponics, liquid chemicals, fertilizers are use. Soil less farming मतलब बिना मिट्टी के, क्योंकि मिट्टी में कुछ मिनरल्स होते हैं जो प्लांट्स ले लेते हैं, बट वही अगर मिनरल्स हम लोग पानी में डाल के दे दें प्लांट्स को तो क्या बुराई है, तो पानी में भी खेती होती है। तो उसमें केमिकल फर्टिलाइज़र्स का यूज़ किया जाता है, बट वो हार्मफुल इफेक्ट देते हैं लिबरल यूज़ को। अगर हम लोग केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करें तो वो फर्टिलिटी कम कर देता है सॉइल की, मतलब उसका जो फर्टाइलेशन है, मतलब जिसकी वजह से वहाँ पे अन्न उगते हैं फटाफट, उसकी वो कमी कर देता है, जिसकी वजह से आप लोगों ने देखा होगा कि कई सालों तक एक जगह पर खेती नहीं होती है, तो फर्टिलिटी उसकी कम कर देता है ये। अब बात करते हैं इंसेक्टिसाइड्स की। Though the natural immunity of plant can prevent the infection और use of insecticides is not under control. Irrespective of the natural friends of farmer like frog and insectivorous birds, pesticides are used on a large scale for increase in yield. मतलब कि प्लांट्स के पास नेचुरल इम्यूनिटी होती है कि वो अपने आप को इन्फेक्शन से प्रिवेंट कर सकें, बट लोग फिर भी इंसेक्टिसाइड्स का यूज़ बहुत ही ज़्यादा करते हैं ताकि वो प्लांट्स को बचा सके और ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड हो, क्योंकि ऑलरेडी इकोसिस्टम में फ्रॉग है, ग्रास हॉपर है, इन सभी ग्रा फ्रॉग जो है वो ग्रास हॉपर को खा जाता है, तो जो ग्रास हॉपर है वो हार्म नहीं कर पाता है, बट फिर भी लोग इनका यूज़ करते हैं ताकि भाई थोड़ा भी हार्म ना हो। जहाँ दो परसेंट हार्म हो रहा है वहाँ जीरो परसेंट हार्म हो तो क्या प्रॉब्लम है। बट जो पेस्टिसाइड्स होते हैं वो एक टाइप के पॉइजन होते हैं, और ये पॉइजन एक बार फूड वेब में गए हैं वाटर और फूड से, तो ये फिर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम कर देंगे और बहुत एनिमल्स की जान भी जा सकती है। और वेरियस पेस्टिसाइड्स के नाम दिए गए हैं जैसे D D T, malathion, chlorpyrifos etcetera, ये सब बहुत ही डेंजरस होते हैं। इनका यूज़ अगर करेंगे हम लोग तो प्लांट्स के साथ साथ एनिमल्स के लिए भी हार्मफुल हो सकते हैं, बट लोग सिर्फ अपना फ़ायदा देखते हैं। नाउ अब ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करते हैं। Nowadays organic farming and organic products have become buzzwords. Organic products are being available for demand and demand for them is ever increasing. आज के टाइम पे ऑर्गेनिक फार्मिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है और इनके साथ साथ जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए हैं, और लोगों की जो डिमांड है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स के प्रति वो भी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। और जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स और आ, आपका जो पेस्टिसाइड्स है वो बहुत ही ज़्यादा लार्ज स्केल पे यूज़ किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से घाटा भी हो रहा है। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग तो होती है बिना केमिकल के, तो अभी उसमें केमिकल फर्टिलाइज़र्स और पेस्टिसाइड्स का यूज़ करना पॉइजनस हो सकता है। तो ये केमिकल्स जो रहते हैं वो ह्यूमन की बॉडी में जा सकते हैं जब वो प्लांट्स को खाएंगे, क्योंकि पत्ता गोभी होती है और फिर आपका कुछ साग होता है तो उसके थ्रू वो आपके बॉडी में एंटर कर सकता है। So it could be harmful for you.
These poisonous chemicals reached the human body through food and water and their adverse harmful effect on human and environment become apparent. और इसके बाद तुरंत उनका हार्म शुरू हो जाता है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है, जैसे सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाती है और पेस्ट इन्फेस्टेशन हो जाता है, सीरियस पेस्ट इन्फेस्टेशन हो जाता है। तो इन सभी प्रॉब्लम्स को सुधारने के लिए फार्मर्स यूज़ करते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग, जिसमें उन लोग यूरिया का इस्तेमाल नहीं करते हैं, उन लोग ऑर्गे ऑर्गेनिक यूरिया का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें सिर्फ आपका खाद होता है जो गोबर ओबर से बना हुआ रहता है, तो उनका यूज़ करके वो ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं, तो उससे कोई नुकसान नहीं होता है। और इसमें पूरा बैन होता है कि केमिकल फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड्स किसी का भी आप यूज नहीं करेंगे, और इसके वजह से आपका नेचुरल चीज़ें बनती हैं। तो study varieties and thereby maintaining natural balance, definitely this is a welcome decision. इसीलिए इस डिसीजन को तुरंत एक्सेप्ट किया गया कि भाई अब हम आ, सिर्फ यही फार्मिंग करेंगे, मतलब कि ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे। अब एग्रीकल्चर की बात करते हैं। हम लोगों ने देखा होगा बी हाइव, मतलब कि मधुमक्खी का छत्ता हम लोगों ने देखा होगा। तो मधुमक्खी के छत्ते में जब हम लोग हनी निकालने के लिए उसको स्मोक दिया करते थे पहले, और उसके बाद हाइव को टॉर्च जाल टॉर्च जला देते थे, जिसकी रोशनी से बहुत सारी बीज को नुकसान होता था, बहुत सारी बीज स्मोक की वजह से मर जाया करती थी, और फिर उसके बाद हम उसमें से शहद को निकाल लेते थे। बट इससे डिस्ट्रक्शन होता है बहुत ही ज़्यादा, और कितनी सारी मधुमक्खियाँ मर जाती हैं। बट आजकल क्या करते हैं हम लोग, ड्रॉर बनाते हैं, आर्टिफिशियल बी बॉक्सेस बनाते हैं, जिसमें जब मधुमक्खियाँ अपना छत्ता बनाती हैं तो उसके बाद एक साइड से अपना शहद निकल जाता है और एक साइड से मधुमक्खियाँ सेफ रह जाती हैं। तो आर्टिफिशियल तरीके से बनाया जाता है जिससे वो सेफ रह जाती हैं और मधुमक्खियों को भी नुकसान नहीं होता और हमारा काम भी हो जाता है। तो इसे हम लोग बोलते हैं एपीकल्चर। एपीकल्चर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें ये बॉक्स बनाया जाता है जिसमें से शहद अलग हो जाता है और फिर मक्खियाँ अलग हो जाती हैं। अब बात करते हैं हम लोग कल्टीवेशन ऑफ मेडिसिनल प्लांट। तो कल्टीवेशन ऑफ मेडिसिनल प्लांट में क्या हुआ था कि इंडिया हम लोग जानते हैं कि बहुत ही ग्रेट डाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी है इसमें। बायोडाइवर्सिटी मतलब डिफरेंट इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स। तो इंडियन सिटीजन्स जो हैं उन्होंने बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बनाया है नेचर के साथ, और ऐसा आज से नहीं, आज से हज़ारों साल पहले जब दुनिया माइथोलॉजिकल थी तभी से नेचर के प्रति सभी ने अपना श्रद्धा रखा है, और जिसकी वजह से सब नेचर को प्रिवेंट करते आए हैं पहले से। और हमारे पास ग्रेट ट्रेडिशन है आयुर्वेदा का इस्तेमाल करने का, आयुर्वेदिक मेडिसिन्स खाने का, जो हमारे डिजीज़ेस को कंट्रोल करते हैं नेचुरल रिसोर्सेज की मदद से। तो उसी में से होता है एक एडुल्सा। एडुल्सा जो होता है वो हमारे लीव्स में उसमें प्रेजेंट होता है, जो वैसी साइन, वो एक इंग्रेडिएंट होता है जो कफ की ट्रीटमेंट में बहुत ही काम आता है। और जो नीम होता है और जो नीम का बीज होता है उसकी मदद से हमारे बहुत इम्यून सिस्टम में थोड़ा सा ग्रेडेशन आता है और जिसकी मदद से हम थोड़े से स्ट्रॉन्ग बन सकते हैं और जो भी हार्मफुल बैक्टीरियाज रहते हैं वो थोड़े थोड़े किल हो जाते हैं इसके कड़वाहट की वजह से, बिटरनेस की वजह से। तो ये सभी बहुत ही यूज़फुल होते हैं हमारे लिए। तो हम लोग बचपन से ही मतलब जब पहले से ही हम लोग बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया करते थे इन सभी चीज़ों का, बट आजकल आयुर्वेदिक चीज़ें कोई नहीं लेता है, सब वही इंग्लिश मेडिसिन्स को खाते हैं। अब फ्रूट प्रोसेसिंग पढ़ते हैं। फ्रूट प्रोसेसिंग मतलब कि किस तरीके से मैंगो जूस बनाया जाता है, तो वही हम लोग पढ़ते हैं। तो इसमें क्या होता है कि we are daily using various products prepared from fruits. Fruits की मदद से बहुत सारे प्रोडक्ट्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं। जैसे चॉकलेट खा रहे हो, चॉकलेट कौन सी फ्लेवर की है भाई? अमरूद फ्लेवर की है, मैंगो फ्लेवर की है। जूस पी रहे हो, कौन सा जूस पी रहे हो? जैम खा रहे हो, कितने फ्रूट है उसमें? जेली खा रहे हो, कौन सी जेली है, गुआवा जेली या फिर कोई और। तो ये सब प्रोडक्ट्स जो हैं वो फ्रूट प्रोसेसिंग मेथड से प्रोड्यूस होते हैं। और फ्रूट जो रहते हैं वो पेरिशेबल होते हैं, एग्रो प्रोड्यूस, और इनको प्रोसेसिंग करनी पड़ती है इसीलिए। तो प्रोसेसिंग में सबसे पहले इसमें आ, उनका यूनिट्स बना लिया जाता है, जैसे इसमें ये यूनिट बना लिया जाता है और फिर कोल्ड में रखने के बाद इसको ड्राई किया जाता है, फिर इसमें सॉल्ट किया जाता है, सॉल्टिंग की जाती है और फिर उसके बाद इसको इस तरीके से प्रोसेस कर दिया जाता है और इससे डायरेक्ट ये बन जाता है और इस तरीके से हम लोगों को जूस मिल जाता है। तो प्रिपेयरिंग मुरब्बा, इवापोरेटिंग, ये सब प्रोसेसेस होते हैं। ये सब प्रोसेसेस के बाद हम लोगों को चॉकलेट, चॉकलेट जैसे हम लोग पहले कोल्ड स्टोरेज में स्टोर कर देते हैं, फिर उसको ड्राई कर देते हैं और फिर उसमें जो भी थोड़ा ऊपर से लगाना है वो लगा देते हैं और फिर चॉकलेट्स बन जाती हैं। जेलीज जो होती है, जैम्स जो होती है, वो भी उसी तरीके से बनते हैं। तो फ्रूट प्रोसेसिंग इसी तरीके से होती है। अब दोस्तों आपको इसमें याद क्या क्या करना है, this is important. So you have to memorize the main most important part which is biotechnology. Biotechnology के बेनिफिट्स, स्टेम सेल के uses, what is stem cell, और ये जो आपका डायग्राम है ये तो बिल्कुल याद रहना चाहिए आपको। और मैंने बताया है आपको कि यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ यहाँ यहाँ, सब आपको याद रहना चाहिए। और लास्टली आपको इंपॉर्टेंट स्टेजेस इन एग्रीकल्चर याद रहने चाहिए और क्लोनिंग याद रहना चाहिए आपको, और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग याद रहनी चाहिए, और फाइनली ये याद रहना चाहिए। इतना आप लोगों को याद रहना चाहिए। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ये याद रहना चाहिए। बस इतना आप लोग याद कर लोगे तो you don't need to remember the whole lesson. You can score even thirty nine with the help of only these concepts, but you have to remember all the lessons. तो एट्थ लेसन तक हमने पढ़ा दिया है, दो लेसन्स हमारे बचे हुए हैं और मुझे उम्मीद है आप लोग पढ़ रहे होंगे। और जो लेसन दो बचे हुए हैं वो बहुत ही सिंपल है दोस्तों, आप लोग अगर सेल्फ रीडिंग भी करोगे तो समझ जाओगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे सोशल हेल्थ। आज के लिए बस इतना ही।